जैन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग अध्यन करेंगे क्लास 12 में जो हम लोग फिजिक्स में अंसौल कर रहे हैं अगरवार नंसौल जिसमें आज जो हैं हम लोग सेट करेंगे सेट 5BW सेट 5BW इसकी प्रिविएस वीडियो में सेट 1,2,3,4 को हम लोग ने कंपलीटली खतम कर लिया हैं आज हम लोग सेट 5BW करने बाले हैं आपको बताते कि आप लोग के पास अगर राजीब, हम, एक्स, अरियंत, आउतार कोई भी अंसौल्ट हो आप लोग क्या देखोगे सेट आपको 5 देखने के जरुत नहीं है केवल BW देखोंगे बस यही आपका कोट है, होसकता है कि हम में सेट 1, हो, अरियंत में सेट 2, हो ठीक है, जैसे आपका राजीब में सेट 1 हो या कुछ अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक हो केवल B W देखेंगे, चले सुरू करते हैं, सबसे पहला question है हम लोग हलक ऐसे करेंगे उत्तर या प्रश्ण एक डाल डालेंगे हम लोग तो हम लोग या तो इसको डालेंगे कि प्रश्ण संख्या 1 या फिर उत्तर 1, ठीक उत्तर 1 और काड़ा लगे, I solve करेंगे हम लोग तो इसमें हमारे पास question क्या है question है किकि किस एक electron जिस पर आवेश E आवेश क्या है, E है तो लिखेंगे हम लोग, आवेश जो है हमारे पास आवेश क्या है, E है और द्रब्मान यम है तो द्रबमान हमारे पास क्या है द्रबमान जो है हमारे पास यम है ठीक है एक समान बिद्दुच्छेतर E में गतिमान है एक समान बिद्दुच्छेतर E तो बिद्दुच्छेतर को अनि E का मतलब क्या है बिद्दुच्छेतर बिद्दुच्छेतर को लिखते हम लोग E से ठ तो तो तोरण का मदलेव हो गया है हम लोग तोरण मतलेव एक्सिलेटर ए जो है जो है जो है हम लोग ज्याद करेंगे तो यह simple सा फार्मूला इह है फार्मूला होता है ए बराबर ए आब बटय frog जहां यह आवेश च्या तो फिर इसको आजसे विर सकते हैं, a बराबर q e butu m, दोनों ही same फार्मूला है, हाँ, तो देखो ज़रा कौन सा ओफ्शन, पहला ओफ्शन है e butu m, नहीं, दूसरा है capital e, small e butu m, यह ज़िए, तीसरा है ym butu e e ज़िए गलत है और e butu m, यह ज़िए, तो कौन सा ओफ्शन हमारे पास सही है, तो हम लोग कहेंगे दूसरा option हमारे पास सही है, यह दोनों के दोनों इसी के ही फार्मूले है, तयार रखना इसको, पता ने exam में को घुमा दिया जाए, इसके जाए को क्यों कर दिया जाए, तो Q या E एक ही बात है, clear, अब देखो question number हम लोग करेंगे, एक कखा, तो एक कखा म ले, तो लिखते हम लोग उत्तर, उत्तर एक और खा, तो स्रेडी क्रम, स्रेडी क्रम में तुल प्रतिरोध जो है, हमारे पास R1 है, और समानतर क्रम में हमारे पास जो तुल प्रतिरोध है, यह क्या है, R2 है, ठीक है, और हमारे पास यह भी दिया गया है, कि आरवन जो है वो यन आरटू है तो यन का नियुंतम मान संभाव है यन का नियुंतम मान संभाव है अब ध्यान लगना तीन समान प्रतिरोद तीन समान प्रतिरोद मतलब तीन प्रतिरोद है आरवन जो है आरटू जो है आरत्री जो है तीनो एग दूसरे के बराबर है तो त समान प्रतिरोद सबसे पहले हम लोग लगा देंगे स्रेडी क्रम तो स्रेडी क्रम आर बराबर आर वन प्लस आर टू प्लस आर थिरी फार्मूला होता ही हमारे पास तीनों बराबर है तो हम लोग कई सकते हैं इसको आर वन से लिख रहे हैं और तीनों को आर से लिख रहे हैं बराबर हम लोग मान ले रहे हैं कि यह R है यह मान लिया हम लोगों ने यह हम लोग इसको मान लिया हम लोगों ने तो R1 क्या है स्रेडी किरम में तुल पर दुरूर R1 है तो हम लोग R1 से लिख रहे हैं यह तीनों के जगा हम लोग क्या लिख रहे हैं R लिख रहे है तो R1 बर अब आर प्लस आर प्लस आर अर्थात आर वन बराबर तीन आर अब हम लोग लगाएंगे समांतर क्रम टिक समांतर क्रम समांतर क्रम एक बटे आर टू करेंगे R2 ठीक है? क्योंकि समनता का R2 है तो हम लोग लिखेंगे 1 बटे R प्लस 1 बटे R प्लस 1 बटे R तीनों का LCM बराबर है तो 1 बटे R2 बराबर 3 बटे R अर्थाथ हम लोग कहेंगे R2 बराबर R बटे 3 अब हमारे पास दिया है क्या दिया है जानते हो R1 बराबर N R2 तो R 1 बराबर N R2 तो N का नियुनतम मान संभव है अब R1 बराबर N R2 तो R1 के जिगह हम लोग लिख सकते हैं 3 R तो 3 R और N into R2 के जिगह लिख सकते हम लोग R बटे 3 R से R कैंसिल 3 तरिकर 9 तो N बराबर 9 तो N बराबर 9 हमारे पास option है तो पहला option है 1 बटे 9 दूसरा option है 1 बटे 3 तीसरा option है 3 चौथा option है 9 तो कौन सा option हम लोग सही करेंगे चौथा option हम लोग सही करेंगे तो चौथा option हमारे पास सही है N बराबर क्या है 9 Next question में है Question 1 के गा में है एक समान चुंब की छेतर में किसी आबेशित कड के ब्रतिपत की तिरजा अनुकरमानुपाती होती है तो ब्रतिकड की जो तिरजा है किसके अनुकरमानुपाती होती है ब्रत्ती पथी तिर्जा है किसके अनुकर्मानुपाती तो कड़ के संभेक के अनुकर्मानुपाती है अर्थात कॉंस अप्षेन सही हमारे पास दूसरा अप्षेन सही है है तो हमारे पास गा बाले में ना तो उत्तर हम लोग कहेंगे उत्तर एक के जो गा है वो किस कौन सही हमारे पास दूसरा सही है कड के संबेग के तो हम लोग कहेंगे कड के संबेग के अब इसके बाद देखो घा नमबर घा नमबर में गेट है हमारे पास उत्तर एक और घा तो लिखेंगे उत्तर एक और घा एक के घा में हमारे पास गेट इस प्रकार से है पहले तो हमारे पास एक और गेट है यू और गेट है और gate में हम लोग जानते भी है दो होते है input, ये दो input है नाम है? हाँ नाम है A और B और A होते है एक है output चलो output उसमें नहीं दर्शा गया है इसके बाद यहाँ पर इसी में हम लोग एक end gate जोडते हैं तो end gate में भी हम लोग जानते है दो होते है input तो दोगो एक पूरा कपूरा और णहीं स्का एक इंपुट है पूरा पूरा एक होता है इसमें ऑटबूट तो एक आउटफूट है और इसको आम लोग से उं मिला देते हैं और सी धुक पराप्त करने के लिए पर बתחत कुछ स्योजन से निर्गत चाहें और गेट हो और गेट भी हमने आपको पढ़ा दी थे लास्ट में फिजिक्स के लास्ट चेप्टर रही है लास्ट में गेट है गेट की बाद खतब गेट अब लोगों ने अध्यन की अच्छे से की और गेट में भी दो इनपुट और एक आउटपुट होता है अब इसमें क्या है दियेगे गेटों के सयोजन से निर्गत वाई वराबर एक प्राप्त करने के लिए अब वाई वराबर एक प्राप्त करने के लिए हम लोग क्या करेंगे समझना और गेट का मतलब क्या है ए या बी दोनों में से कोई एक आउन होना जरूरी है अगर कोई में से कोई एक आउन है तो इसको उमलोग प्राप्त कर सकते इसमें से हम लोग output end gate का मतलब क्या है? दोनो मतलब और gate से भी input प्राप्त करो output प्राप्त करो और इससे भी input प्राप्त करो मतलब दोनों से प्राप्त करो जब दोनों से हम लोग output input प्राप्त करेंगे तब इससे हम लोग output प्राप्त कर सकते हैं मतलब समझना मतलब हम लोग सत्यता सार्णी बनाते है सत्यता सार्णी बनाएंगे तभी समझ पाएंगे इसको तो हम लोग बनाएंगे सत्यता सार्णी पहले और गेट के लिए A input है B input है अब समझना, यहाँ पर हमने Y' माल लिया, ठीक है y dash मान लिया, तो यह y dash जब मान लो समझना, जब मान लो कि a on है और b off है तो इसको on रखेंगे, कि हम लोग output प्राप्त कर सकते हैं जब यह off है और यह on है तो इसको हम लोग on रखेंगे, क्योंकि हम लोग output प्राप्त कर सकते हैं दोनों के दोनों on है तब भी हम लोग इस पर output प्राप्त कर सकते हैं अब यहाँ पर मालोग की हम लोग यहाँ पर दोनों के दोनों off रखेंगे तब output प्राप्त नहीं कर सकते हैं अब मालोग काम करते हैं इसको y' ना मानकर हम लोग a, b, c और इसको मानते d तो यह हमारे पास d है क्योंकि y' अगर कर देंगे तो आप लोग not gate पर आज जाओगे क्योंकि not gate में हम लोगों ने y' लिया था अब हमारे पास समझना d क्या है input end gate के लिए क्योंकि यह तो or gate है और यह कौन सा gate है यह end gate है ठीक है और दोनों का दोनों का सायोचन हमारे पास jar gate इसको हम लोग कहते है jar gate जो कि पढ़ चुके थे न हम लोग यह हमारे पास कौन सा gate है jar gate है पूरा यह or gate end gate का combination jar gate ठीक यही तो इसी के पास हम लोगों ने physics में खतम कि थी हम लोगों ने physics को इसी को पढ़के पढ़ने के बाद हाँ अब यह हमारे पास क्या है यह हमारे पास input यह भी हमारे पास input है ठीक input है अब दोनों के दोनों on हो तब मतलब यह हमारे पास एक और तब ही हमारे पास y common एक ठीक है अगर हम लोग यहाँ पर हम लोग zero करते है और फ्रास जए निखुर्णिक और सब्सेमन पार्टन के ना नकों उसक्ट कर चाएं पर X निरे सraftork नत्युक्रणिक धांविर निख् ici बराबर एक और बी बराबर जीरो और सी बराबर एक देखो ए बराबर एक बी बराबर जीरो सी बराबर एक डी तो हम लोगोंने मान लिया है तब हम लोग वाई कमान क्या पराप्त करेंगे एक तो हमारे पास कौन सा आप्शन सही है कौन सा आप्शन सही है हमारे पास तीसरा सही है किलियर है हाँ अब देखो हम लोग करेंगे एक का इंग्या नंबर दी गई नाभी की अभी किरिया में यक्स है चलो इंग्या नंबर में देखो इंग्या नंबर को यहां करते हैं उत्तर एक और इंग्या एक की इंग्या नम्मर में है कि दी गई नाभी के विकिरा में यक्स है तो यह है परमाणू करमांग और नाइट्रोजन और यह है इसके द्रबमान संख्या और प्लस यहां पर जीरो और एन वन न्यूट्रान में है और रियक्शन के बाद है हमारे पास 6C 14 और प्लस यक्स अब यहां पर समझना यहां पर समझना क्या है दी गई नाभी के विकिरा में यक्स है तो यक्स क्या है तो यहां पर हम लोग जानते हैं यह हमारे पास क्या है यह हमारे पास परमाणू करमांग है और यह द्रबमान संख्या है ठीक है अब समझना यहां पर जीरो से जोड़ेंगे तो हम लोग यहां पर प्राप्त करेंगे साथ ठीक और इसमें इसको जोड़ेंगे तो हम लोग करेंगे प्राप्त करेंगे पंदा लेकिन यहां पर देख पार है हमारे पास यहां पर क्या है यहां पर अच्छा है और यहां पर चौदा मतलब यहां पर जड़ लिख देते हैं जड़ से हम लोगों ने physics मैंधिन किया था जड़ लिखते हैं अब यहाँ पर 6 मतलब 1 minus हैं तो 1 बचा हमारे पास और यहाँ पर जो भी हो यहाँ पर जो भी हो मतलब 1 बचा मतलब हमारे पास यह क्या है? proton है मतलब यह क्या है? proton है तो कौन option है हमारे पास? पहला option है पहला option है हमारे पास क्या है? proton है तो हम लोग कहेंगे proton proton का मतलब क्यों जानती हो? क्यों क्यों हम लोग लिखेंगे 1H1 यह H का है तो यक्स का मतलब क्या है? यक्स का मतलब है 1H1 और 1H1 का मतलब होता है proton और अगर 1H2 हो तो deutron 1H2 हो तो क्या होता है deutron ठीक है तो पहला option सही हमारे पास क्या है proton 1H1 अगर 1H2 हो तो भी हमारे पास इसको कहेंगे हम लोग deutron हाँ अब देखो 1 के चा 1 के चा में क्या है हमारे पास उत्तर 1 और चा तो लिखेंगे यहाँ पर उत्तर 1 और चा उत्तर 1 के चा में है E बराबर E बराबर 100 कॉस कॉस 6 इंटू 10 की पावर 8T प्लस 4X बोल्ट प्रति मीटर तो समतल चुम्बी की तरह के संचर की माध्यम का अपवरतनांग है तो माध्यम का अपवरतनांग तो माध्यम का अपवरतनांग E एन बराबर कोशन मार देखो सबसे पहली बात तो है कि यहाँ पर E सबसे पहले फार्मूला हम लोग किस से तुलना करेंगे जानते हो इसको हम लोग तुलना करेंगे ए बराबर ए नौट साइन ओमेगा टी प्लस के अक्स या केबल ओमेगा टी से हां से तुलना करेंगे हम लोग से हम लोग कर लेंगे तुलना तो यह तो पीछे हम लोग हल भी कर चुके है इसके कई सबाल हल कर चुके है जब सबाल आएंगे ना तो डीटेल हल कर रहेंगे हम लोग तो इसका जो अप वर्तना के हां सेट चार का जो आपका दूसरे का घा है दूसरे घा में आप लोग कर चुके हों ठीक सेट चार के दूसरे घा में ठीक है बाकी आप लोगों को अगर इसमें कोई दिख्कत आती तो मैं कर देंगे इसको भी ठीक है तो अब देखो कोशन में लोग दूसरा स्टाट करेंगे चलो दूसरे से पहले अप लोग इतनी को शॉर्ट करो जाना अग्लोग दूसरे के करें attract अब ऑढ़ा कि ऑड़े चंड़ हम ठाटяти όςों को अलग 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 पेजो से करोगे हर अंग अलग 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 पेजो से करोगे और अगर मालोग कि दो भूलाईन लिखने के बाद कोई खंड आ जाएं तो प्क्चे पेज चेंज न करो अगर मुझा लोगे आधी पेज भर्ने कि बाद कर और का दूसरे का में क्या है किसी आवेशित संधारितर की धारिता C फैरड तता संचित ऊर्जा U जूल है संधारितर की प्लेटों पर आवेश का व्यन्जक लिखिए अब समझना संधारिता तो धारिता को हम लोग किस से लिखेंगे और लिखेंगे क्या हमारे पास दिया ही गया है धारिता वराबर हमारे पास C है और मात्रक फैरड और हमारे पास उर्जा तो उर्जा हमारे पास उर्जा है U और मात्रक है जूल और हमारे पास आवेश तो Q, Q वराबर कोश्चन मार्क अब एक चीज ध्यान रगना एक नमबर क में आजा है तो कि यह लोग फार्मॉला लिखेंगे तो इनका कहना है कि आवेश को व्यंजक लिखिए तो हम लोग केवल व्यंजक लिखेंगे तो Q वराबर हम लोग क्या लिखेंगे Q वराबर अंडर रूट क्यों को मतलब क्या है आवेश टू और यू और हमारे पास सी टू यू सी उर्जा और यह धारिता तो क्यों बराबाद टू यू सी बस आंसर एक नंबर है इसलिए इसको हम लोग हल नहीं करेंगे ठीक है कंबिनेशन का विशेश ध्यान रखना ठीक जैसे यह लोग रेक्टेंगल बंद करते हैं और अंदर ब्लू मारकर यह भी ब्लू पिन से लिखोगे आप लोग और मोटे पिन लिखे जाओगे एक्जाम में हाँ देखो क्वेशन नमबर दूसरा दूसरे खा प्रकाश बिद्धुत प्रभाव क्या है तो उत्तर डालोगे दूसरे खा और ऐसे क्वेशनों में आप लोग हैडिंग तो कुछ बच्चे जो है न गलतिया करते हैं गलतिया क्या करते जानते हो जैसे ही हम स्कीन शॉट लेने की बात करते हैं वहाँ पर पहुंच जाते हैं तो हम स्कीन शॉट लेने की बात बात ख़तम आईसा है समझना भी जरूरी है क्योंकि साइंस में जब तक समझोगे नही लिख नहीं पाऊगे इसलिए समझना बहुत जरूरी है परकाश बिद्युत परभाव किसे कहते है अब समझना परकाश बिद्युत परभाव किसे कहते है जैसे मालो कि ये कोई एक धातू का प्रेश्ट है ये कोई क्या है एक धातू का प्रेश्ट है इस पर अगर उच आबर तो उससे इलेक्ट्रॉन उस्षरजन होते हैं उससे जो है इलेक्ट्रॉन उस्षरजन होते हैं इस घटना को परकाश बिद्धुत प्रभाव कहते हैं बस समझना इसलिए जरूरी होता है तो प्रकाश बिद्धुत प्रभाव किसे कहते हैं जब किसी धातु की प्रष्ट पर उच्च आभृति का प्रकाश आपतित हो तो धातु की प्रष्ट से इलक्ट्रॉन का प्रकाश्विद्वत्प्रमव कहते हैं प्रकाश्विद्वत्परमव, काप्टन प्रभाव, सब प्रभाव, आप लोग पढ़ चुके हो अब देखो question number अब लोग जो बता रहे हैं अब लोग जो लिखोगे और आप लोग कोछ लिख लेकना आव्रती, उच्च आव्रती का प्रकाश आप्तित, आप्तित हो, तो धातु की प्रष्ट से इलेक्ट्रोन उच्छर्जीत हो तो इस घटना को प्रकाश बिद्धत परभाव कहते हैं, अब क्या है, कोशन नमर दूसरे का गा, तो डालोगे उत्तर दूसरे का गा या प्रष्ट दूसरे का गा, ठीक है, तो उत्तर दो और गा, दूसरे के गा में क्या है, एन टाइप के अर्ध चालक में बहु संख्यक, तथा अल्प संख्यक, आभेश बहको के नाम लिखिये, देखो, हम आपको बताते हैं, दोनो टाइप पढ़ा दिये, पी अन संदी डायोड आप लोग पढ़ चुके हो, पी छेतर और ये एन छेतर है, यहाँ पर समझना, पी छेतर में कोटर, बहु संख्यक में कौन होते हैं, कोटर, और एन छेतर में बहु संख्यक में कौन होते हैं, इलेक्ट्रोन, इलेक्ट्रोन, एन छेतर में बहु संख्यक में कौन होते हैं, इलेक्ट्रोन, फिर से एक बर समझना, अगर पी टाइप अर्ध चालक है, तो उसमें बहु संख्यक में होंगे कोटर, अल्प संख्यक में होंगे इलेक्ट्रोन, अगर एन टाइप अर्ध चालक है, तो उसमें ब तो समख्यक कोन एक अम लोग करेगे ते । अर्ध चालक में alma कोने है लेक्टर तुम लोग कहेंगे एन टाइप अर्ध चालक बहु संख्यक है बहु संख्यक कौन है एलेक्ट्रॉन और अल्प संख्यक कौन है अल्प संख्यक है कोटर इसको अंग्रेजी में होल भी कहते हैं ठीक है होल हाँ अब कोशन नमबर देखो next दूसरे का घा दूसरे के घा में क्या है तो लिखो के उत्तर दो और घा दूसरे के घा में क्या है बिभाव मापी के तार में बिभाव परवढ़ता का मान कम करने पर आविच्छेप इस्थिती अर्थात कोश्टक में हैं शून बिच्यप कि लंबाई पर क्या परभाव पढ़ता है फिर्षे गों संथन न विभाव मापी के तार में बिभाव परवढ़ता का मान कम करने पर किसे कम करने हैं हम लोग विभाव प्रवरता के मान में हम लोग कमीला रहें यानि एक चीज ध्यान रगना कि अगर विभाव प्रवरता का मान कम करने पर अविच्छेप इस्थिती अर्थाथ सून विच्छेप की लंबाई पर क्या प्रभाव पड़ेगा तो सून विच्छे भी स्तिति पराप्त होती है इसका अंसरिक कर दें आप लोग अधिक लंबाई पर आँछ्ष्य इस्तितिप परापत होती है को जनमंबर का इंग्या चलो दूसरे का आप लोग पहले इसको लिख देते हैं कै arguing अधिक लंबाई पर आउच्छेप आउच्छेप की इस्थिती प्राप्त होती है अधिक लंबाई पर क्या होती है आउच्छेप की स्थिती प्राप्त होती है अब देखो दूसरे का इंग्या नमबर तो हम लोग करेंगे उत्तर दो और इंग्या दो के इंग्या नंबर में कोश्चन है धारा मापी को बोल्ट मीटर में कैसे बदलते हैं तो धारा मापी को बोल्ट मीटर में कैसे बदलते हैं यानि हम लोग क्या करेंगे जानते हो स्रेडी क्रम में उच प्रतिरोध हम लोग जोड देंगे अगर स्रेडी क्रम में प्रतिरोधों को स्रेडी क्रम में जोडते हैं एनि उच्छ प्रतिरोध को क्या करते हैं हम लोग उच्छ प्रतिरोध को स्रेडी क्रम में जोडते हैं एनि स्रेडी क्रम में उच्छ प्रतिरोध जोड़कर धारा मापी को बोल्ट मीटर में बदलते हैं तो धारा मापी को बोल्ट मीटर में कैसे बदलते हैं सबसे पहली बात तो प्रतिरोध को स्रेडी करम में जोड़ना ही हम लोग उच्छ प्रतिरोध प्राप्त करते हैं अगर प्रतिरोत को हम लोग समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो निम्न प्रतिरोत प्राप्त करते हैं अगर स्रेडी क्रम में जोड़ते हैं तो उच्छ प्रतिरोत प्राप्त करते हैं तो बस सिंपल सा है उत्तर दो और चा दूसरे के चा में है दो अपवर्तनांग तो इसको किस से लिखोगे? N से लिखोगे 10 डिगरी बाले पतले लेंस तो इसको A से लिखोगे डिगरी मतलब कोड? A से लिखोगे प्रिजम में कितना नियुन्तम बिचलन प्राप्त होगा डिटा यम लिखोगे समझना जो जो है वो लिखते जाते हम पहले तो हमारे पास क्या है? अपवर्तनांग यहने दो अपवर्तनांग तो इसको लिखेंगे हम लोग यन से यन बराबर दो और A बराबर 10 डिगरी अब हमारे पास नियुन्तम बिचलन मतलब डेल्टा यम हम लोग ग्यात करेंगे डेल्टा यम बराबर कोशन मार्क अब डेल्टा यम बराबर कोशन मार्क डेल्टा यम बराबर फार्मूला क्या है? फार्मूला है डेल्टा यम बराबर यन माइनस 1 और इंटू A बस value put up करने के फार्मूला याद रखना पहुँच जरूरी है तो डेल्टा यम बराबर यन यन के जगा 2 माइनस 1 और यह हमारे पास 10 डिगरी तो डेल्टा यम बराबर 1 इंटू 10 डिगरी अर्था डेल्टा यम बराबर 10 डिगरी बस यही हमारे पास आंसर है यही हमारे पास आंसर है 10 डिगरी ठिक कोश्चन नमबर आपका है आब लोग खंड सा खंड बाक अदम खंड सा तीसरी खक्का यंग के यंग के दुएक स्लीट प्रियोग में परदे पर अधिक्तम बन, नीउंतम तीबरताओं का अनुपात 9 अनुपात 1 है इस लीटों की चोड़ाई में क्या अनुपात होना चाहिए क्या अनुपात होना चाहिए अधो तीसरे का का है तो उत्तर तीसरे का ठीक उत्तर तीसरे का अब एक चीज ध्यान रखना है यंग के दुईक स्लिट प्रियोग अब लोग पढ़ चुका ना दुई रेखा छिदर प्रियोग हाँ तो यंग के दुईक के स्लिट प्रियोग में परदे पर अधिक्तम और नियमतम तीब्रताओं का अनुपात तीब्रता को लिखते हम लोग आई से तो हम लोग कहेंगे आई वन और आई टू तो आई वन अनुपात आई टू हमारे पास क्या है हमारे पास है नौ अनुपात एक तो इसे हम लोग लिख रहे है एक अनुपात 9 नव एक अनुपात 9 क्यों लिख रहे है क्योंकि जब हम लोगयों ने आपको चित्रा प्रकाशन बुक्षे अच्छे सहब दिन कर वा दिया प्रूब जब यह सवाल करे था हम ने आपको तो एक आनुपात 9 से करवाय था तो नहीं स hanno होग है तो यह कुछ बदूकर्य नहीं है तो 1 अब, ऐसे कर रहे हैं यहाँ अब हमिए क्फार्मूला क्या है त्पार्मूला आपको बताते हैं अधिजिए फार्मूला कुछ इस ुषिए फ्र придум ऑन are hai कुछ ऻूर्प कर से है इसे लोगो निति видел Labo Kaiti pad a Daewon minus A2 का whole square इसी प्रकार हम लोग A1 A2 निकालेंगे तो इसी प्रकार I1 बटे I2 बराबर A1 बटे A2 का whole square जब हमारे पास ऐसे condition में हो यह final formula है उपर ठीक कौन सा यह अब समझना I1 बटे I2 के जगा लिखेंगे हम लोग 1 बटे 9 तो 1 बटे 9 बराबर A1 बटे A2 का whole square इसको अटाएंगे तो root चड़ाएंगे तो हम लोग कहेंगे यहां पर कि A1 बटे A2 बराबर 1 बटे 9 पे under root लगा देंगे तो A1 बटे A2 बराबर हमारे पास 1 बटे 3 अब समझना अब यहां पर A1 प्लस A2 तो A1 कमान 1 और A2 कमान 3 तो हम लोग कहेंगे 1 प्लस 3 बटे 1 माइनस 3 का वर्ग तो 1 का वर्ग हमारे पास 1 और 3 4 तो 4 बटे 2 का वर्ग यह कैंसिल तो 2 दूनी 4 तो 2 बटे 1 2 बटे 1 का वर्ग अर्था 2 का वर्ग 4 एक का वर्ग इसको अगर हम लोग अनुपाद में बतलेंगे तो 4 अनुपाद 1 एक बर आपका आनसर भी चेक कर लेते है कि 4 अनुपाद 1 है कि 1 अनुपाद 4 है अगर 4 अनुपाद 1 है तो तो थो हम वर्ग इह जो किया यह साही है अगर düş और 1 पास 4 है तो मतलब फिर 9 अनुपात 1 लेंगे ठीक, तो एक बार आंसर भी clear कर लेते हैं, आपके इसमें क्या है question तीसरे का 4 अनुपात 1 ही है, मतलब यही clear है 9 अनुपात 1 जो है, वो misprint है अब देखो question number आप लोग खा चलो, खा से पहले तो आप लोगों को short करना है, short कर लो अब देखो question number जो है हम लोग करेंगे तीसरे का खा तीसरे का खा में क्या है, देखो जड़ा तीसरे का खा तीसरे का में है कि एक तार का प्रतिरोध दो ओम है तो किस लिखेंगे इसको आर से लिखेंगे और तार की तिर्जा खीच कर आधी कर दियाती है ठीक है, नए तार का प्रतिरोध ग्याद कीजिए, आर्टू ग्याद करेंगे, देखो उससे पर लिखेंगे उत्तर तीन और खा तीसरे खा में क्या है आर बराबर हमारे पास क्या है दो ओम अब तार की तिर्जा खीची आती है तिर्जा खीची आती है, मतलब समझना जैसे मालो की ये कोई एक तार है ये कोई एक तार है और तार की तिर्जा खीची आती है, तिर्जा खीच कर आधी कर दिया तो इसकी लंबाई में हम लोग व्रदी करेंगे इसके लंबाई में कर देंगे व्रदी ठीक इस तार के लंबाई में कर देंगे व्रदी और यहाँ पर इसको हम लोग करेंगे R1 और R2 नए तार का प्रतिरोद हम लोग ग्याद करेंगे नए तार का प्रतिरोद अब इसके आयतन में तो कोई फरक पढ़ने वाला है नहीं आयतन में तो हम लोग क्या करेंगे कि जब आयतन में फरक ना पढ़े तो उस कंडीशन में हम लोग A1 L1 बराबर A2 L2 जब आयतन आप परिवर्तित रहे ऐसा कब करते हैं जब आयतन परिवर्तिनी ना हो एक चीज और देन रगना जब इसके छेत्रफल में लेकिन परिवर्तन है छेत्रफल जानते हो छेत्रफल जो A2 है यह A1 के वाई 4 है क्योंकि अगर हम लोग दोगुने तरजा खीचेंगे तो AY 4 तीन गुने में खीचेंगे तो वह इसे अब समझना अगर दोगुना खीचेंगे तो AY 4 तीन गुना खीचेंगे तो उसी का स्क्वार करते हैं थे हम लोग एक। इसको निखालते नहीं पर एक चार प्रशहा인데,快 फैर लूटो नियुस्थ निखालांगे एकाम करते हैं पर जो सब्सक्राइटने कि निखालांगे और भर तो एक बहुंकिते daha फ़्विण है निरू जानते हो ROW बराबर RA यल तो इसी परकार इस फारमूले को हम लोग किस प्रकार से बनाएंगे ROW बराबर R1 A1 bar L1 और बराबर R2 A2 bar L2 पर उपना इस वहाँ इसको बराबर R2 A2 बटे यल तू अब यहां पर हम लोग इसको इसके बराबर आप पहुचा दे रहें इसे जो है इसके बटे R2 गयात करेंगे न हम लोग इसको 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 उपर पहुचा दे रहे तो R1 IN2 समझना A1 के बटे मिला रहे A2 को IN2 L2 को उपर ले जा रहे L2 के बटे मिला रहे हम लोग फिर से एक पर समझो R1 अपनी जगह पर है A1 अपनी जगह पर है A2 को इसके बटे मिला रहे हम L1 अपनी जगह पर है L2 को उपर ले गए बराबर हमारे पास क्या है R2 जो कि हम लोग गयात करेंगे R1 का मान हमारे पास 2 है तो 2 IN2 A1 बटे A2 A1 बटे A2 का मान 4 है बटे A1 का कोई मतलब नहीं होता है तो यह हमारे पास 4 है और L2 बटे L1 का मान भी 4 है बडाबर R2 तो हम लोग कहेंगे R2 बडाबर 4 चोगो 16 दूनी 32 तो यह हो जाएगा हमारे पास 32 ओम ठीक तो यह हो जाएगा हमारे पास आंसर यह हमारे पास क्या है अंसर अब देखो कोशन नमर जो है हम लोग करें कौन सा कोशन नमर तीसरे का गा तीसरे का गा तो लिखेंगे उत्तर 3 और गा उत्तर 3 और गा 2 तीसरे के गा में है एक प्रूतान तथा एकलब़ाकर समान बेग से एक समान चुम्बे की छेतर के लंबवत प्रवेश करते हैं उनके परिकर्मण कालों का अनुपाद ग्याद कीजिए सबसे पहली बात तो है परिकर्मण काल का फार्मूला आपको आना चाहिए परिकर्मण काल तो परिकर्मण काल परिकरमण काल को लिखते हैं हम लोग T से T बराबर हमारे पास फार्मूला होता है 2 πाई Yम बटे Q B 2 πाई Yम बटे Q B अब यहां पर T का मतलब क्या है परिकरमण काल Yम का मतलब द्रबमान और Q का मतलब आवेश B का मतलब चुम्बिकी छेतर इसी परकार हमारे पास क्या क्या है जानते हो हमारे पास एक है प्रोटान और एक है अलफा काड और समान वेग से तो प्रोटान और अलफा काड तो हम लोग प्रोटान के लिए प्रोटान का परिकरमण काल निकाल लेते हैं तो T P प्रोटान और ट का मतलब परिकरमण काल, तो प्रोटान का परिकरमण काल हमारे पास 2 π.m. बटे यहां पर लिखेंगे हम लोग Q, P और B, और T अलफा, यहां पर अलफा काल काल निकालेंगे, तो 2 π.m. बटे Q, अलफा, B, अब दोनों, देखो, कोश्चन में हैं, प्रोटान औ मतलब हे दोनों के वेगों को मतलब है काम करते हैं कि इसमें अनुपात निकालेंगे कभी भी कर अनुपात निकाले जाये तो ईसको हमेजी सब बटे में लिखते हैं तो लिखेंगे हम लोग T alpha बटे TP बराबर 2 pi M बटे Q alpha B बटे TP का मन 2 pi M बटे Q P B 2 pi M से 2 pi M कैंसिल इसे पहुझाएंगे एक दम उपर तो T alpha TP बराबर Q P B बटे Q alpha B B से B कैंसिल यह आपर प्रोटान पर आवेश और यह alpha कणा आप पर आवेश प्रोटान पर आवेश होता है 1.6 इंटू 10 की घात माइनस 19 कुलाम अलफा क्वाण पर आवेश होता है 3.2 इंटू 10 की घात म 10 की घात माइनस 19 से कैंसिल दसम्लों से दसम्लों कैंसिल 16 एकम 16 16 दूनी 32 तो T alpha अनुपात T P बराबर 1 अनुपात 2 या 1 बटे 2 कह सकते हैं और यह हमारे पास क्या हो जाएगा यह हमारे पास हो जाएगा अंसर अब देखो question number हम लोग करेंगे तीसरे का घा देखो तीसरे का घा क्या है घा के बाद घा तो लिखेंगे हम लोग उत्तर तीन उत्तर तीन और घा तीसरे के घा में क्या है कि एक प्रकाश बिद्धुत से एक बढ़नी बिंदु प्रकाश सुरोत को आर दूरी परर रखने पर निरोधी विभ Avatar होता है जब सुरोत को तीन आर दूरी रख दिया जाता है तब निरोधी विभाव पर क्या प्रभाव पड़ेगा अपने उत्तर को इस्पष्ट कीजिए समझना एक प्रकाश बिद्धुत प्रभाव से एक वर्णी बिंदु प्रकाश को आर दूरी पर रखने पर निरोधी विभाव भी प्राप्त होता है और निरोधी विभाव पर क्या प्रभाव पड़ेगा यह हमसे इनों ने पूछा है तो सबसे पहली बात तो हम लोग एक च दूरी के वर्णी के दूरी हमारे पास देखो हमारे पास दिया गया है दूरी हमारे पास क्या दिया गया जब सुरोत तीन आर दूरी पर रख दी जाए कितने आर दूरी पर तीन आर दूरी पर रख दी जाए तो दूरी आर का मान है हमारे पास तीन आर तो हम लोग कहेंगे i बराबर मालम नेतांग हम लोग के ले लेते हैं और बटे हमारे पास इए हो जाएगा 3r स्कॉयर अर्थाद हम लोग कहेंगे 3r स्कॉयर और स्टार्टिंग में हमारे पास प्रकाश रोट से nioes see r दूरी पर रखने पर आर दूरी पर रखने पर हमारे पास दिया गया आर दूरी पर रखने पर रखने पर आर दूरी स्टाटिक में दे दिया गया हमारे पस तो आई बराबर आर के तो नितांग है इसका मान कुछ भी है माल लो एक माल लो और तीन दरेका नो आर नो आर नितांग का मान मान लो हम लोगोंने के बराबर क्या माल लिया एक एक माल लिया हम लोगोंने तो यह जगा नो आर स्कॉआर अब यहां पर इनका कहना क्या है कि निरोधी विभाव पर क्या प्रभाव पड़ेगा तो हम लोग देख पा रहें निरोधी विभाव परिवर्तित तो नहीं होगा यहां पर जानते हो किसे कहते है निरोधी विभाव किसे कहते है अगर किसी भी परिपत में विभाव का मान शून हो जाए तो उसे निरोधी विभाव कहते है विभाव का मान क्या हो जा शून हो जाए तो उसे निरोधी विभाव कहते हैं लोग तो क्या पर सून हो रहा है नहीं हो रहा लेकिन लेकिन तीबृता जो है तीबृता कितनी गुनी हो जाएगी एक बटे नौ गुनी हो जाएगी फिर इसे एक बार समझ लो यहां पर देखो यहां पर हम लोग देख पा रहे है कि i जो है तो formula ही हमारे पर pasti i पर यहां पर हम लोग पास आर कामान दिया गया है कोई बात नहीं यहाँ पर और यह आर के जगा 3R² आर दूरी पर रखने पर आई वराबर हमाने एक मान लिया था तो 9R² निरोधी विभाव परिवर्तन नहीं होगा निरोधी विभाव किसे कहते है अगर विभाव कमान शुन हो जाए तो उसे निरोधी विभाव कमान यह पर शुन है कही पर तो कही पर विभाव कमान जीरो नहीं है तो निरोधी विभाव में तो कोई परिवर्तन नहीं है लेकिन ती विभाव कितनी गुनी हो जाएगी ती विभाव कितनी गुनी हो जाएगी ती ब्रता कितनी गुनी हो जाएगी एक बटे नौ गुनी हो जाएगी ठीक है अब देखो कोशन नमर हम लोग करेंगे चलो next खंड है खंड दा है हमारे पास तो उत्तर हमारे पास चार चार का का है दो उत्तर चार का का चार के का में है चित्र में दर्शाएगे आवेशों के निकाएग की कुल बिद्ध इस्तित उर्जा ग्याद कीजिए देखो एक हमारे पास चित्र हमारे पास इस परकार से है इस परकार से कुछ तिरभूज है चलो अगर तिरभूज तिरशी बन जा तो लोग सही बना लेना कुछ है डिश्टर्ब में तिर्भुज की यहाँ पर है प्लस 2Q आवेश यहाँ पर है प्लस 2Q आवेश यहाँ पर माइनस माइनस क्यू आवेश है माइनस क्यू आवेश है माइनस क्यू आवेश है और सभी की बीच यह दूरी अर्थावलोग की सकते तिर्भुज यह संभावू तिल्भुज है सभी भज्ञत पर देखे क्या है क्यदि कर दो इसने रती एन गया करेंगो अब लोग सबसे पहली बात तो इसने रती तैसे ऊर्जा के लिए इसथिए वह इसने देलना सग विल्टे Q1 Q2 Q2 R2 जिसे कुलाम नियम जानते हो अब लोग कुलाम नियम क्या होता है यह बरावर 1 बटे 4 pi epsilon Q1 Q2 R2 है तो वही है K का मतलब क्या है 1 बटे 4 pi epsilon R2 ठीक है K Q1 Q2 R2 इस्तिते उर्जा है हमारे पास यह अब देखो यहाँ पर जो है हम लोग अब ही minus ने ले रहे है पहली बात तो है इन दोनों में ले रहे हम माइनस Q प्लस Q में तो U को U1 कर रहे हम U को जो है U1 कर रहे है तो U1 बराबर हम लोग लिखेंगे के के Q1 Q2 इन दोनों का गुड़ा तो यह इन्टो 2 Q इन्टो माइनस Q बटे R स्कॉाइर मतलब दूरी A तो A स्कॉाइर तो माइनस 2 K Q स्कॉाइर बटे R स्कॉाइर इसी परकार U2 U2 हम इन दोनों में ले रहे हैं तो माइनस माइनस प्लस माइनस माइनस प्लस तो K Q स्कॉाइर बटे A स्कॉाइर U3 ले रहे है U3 इन दोनों में ले रहे हैं तो same to same जो इन दोनों में वही इन दोनों में तो यह minus 2K Q square बटे A square अब हम लोगों से इनका कहना यह है कि निकाई की कुल बिद्धुत उर्जा ग्याद कीजिए निकाई की कुल बिद्धुत उर्जा जो है आप लोग ग्याद कीजिए तो हम लोग ग्याद करेंगे कुल बिद्धुत उर्जा कुल बिद्धुत है कि स्थितिज है कुल इस्थितिज उर्जा तो कुल बिद्धुत इस्थितिज उर्जा कुल बिद्धुत इस्तित उर्जा यानि हम लोग U U बरावर U1 प्लस U2 प्लस U3 लेंगे अब यह नेट है तो U बरावर हम लोग कहेंगे अब देखो हमारे पास क्या है माइनस 2K Q स्क्वाइर बटे A स्क्वाइर और प्लस हमारे पास K Q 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 पाई एपसाइलन नॉट पर रखना चाहो तो उसमें रख लो तो आप लोग बहुत एक्जाम में आगा समय की बचत करना चाहते हो तो एसी इसे ही रख लो लेकिन हम दोनों कर दे रहे ठीक है इसको हम लोग पूंड रूप में कैसे लिखेंगे समझना पूंड रूप में प 4 π.ψ.1itten k का मान हैं और तिरी को भी किर अप रखनीा किंए हमारे पासे ऑचर है आर इंटु क्यों इसको tellement इसको आए से भी कर सकते हैं हम लोग तो यही है निकाई की कुल इस् tutte अर्जा निकाय ये कुल इस्ते दिज ऊर्जा अब देखो आप लोग चौँ थे का खा चलो इतने को पहले शौट कर लोग अब देखें कोशन नमर हम लोग जो है करेंगे चार का खा चार के खा में क्या है कि परश पर लमवद रख्या आर्थ रिज्जा की दो सकेंद्री बृत्ताकार कुंडुलियों में समान धरा आई प्रवायत करने पर उनके परणामी चुम्बी की आगुण का सूत्र ग्याद की जीए देखो उत्तर हम लोग करेंगे चार का खा तो लिखेंगे हम लोग उत्तर चार और खा में क्या है परश पर लमवद रख्या आर्थ रिज्जा की दो सकेंद्री बृत्ताकार कुंडुलियों में से समान धरा प्रवायत हो रही है बृत्ताकार सकेंद्री इसकेंद्री अगर दो या दो से अधिक व्रत हो तो उसे कहते हैं सकेंद्री व्रत और प्रश्पर लंबत रखे आर तरज्य के दो सकेंद्री व्रत्ताकार कुंडलो समान धारा आई धारा प्रवाइद हो रही है तो इसमें कौन से धारा प्रवाइद हो रही है इसमें जो है आई धारा प् सबसे पहले आपको बता दें कि चुंब की आघूड का फार्मूला क्या होता है चुंब की आघूड को लिखे हम लोग लिखेंगे Ym से Ym बराबर हमारे पास फार्मूला होता है Ym into A तो M बराबर I को तो I लिखेंगे एक मतलब 6 दरफल जिसको लिखेंगे हम लोग Pi R Squire तो हम लोग लिखेंगे M बराबर I into Pi R Squire ये लिखेंगे हम लोग इसके बाद देखो एक और धनक ना कि यहां पर दो बार हम लोग जब लगाएंगे दो बार इसी प्रकार अब या M बराबर I M 1 बराबर हम लोग क्या लेके लिखेंगे I Pi R 1 Squire जों एक बरत के लिए इसकी तर्जा माल लोगों हम लोगों ने R 2 माल लिए लोगों ने और M2 बराबर हम लोग लिखेंगे आई पाई आल टू स्क्वाइर अब हम से रून कहा है कि परणामी चुम्ब की आघूर तो हम लोग लिखेंगे परणामी चुम्ब की आघूर परणामी बट्रोट में एंडर्यूट में एंडर्यूंड की आघूर कि अधन्य की बास लिखेंगे अगर आरे पसAME फार्मूला लेकल इस ही प्रकृब के लिए आपके लिए और्यों करोंके म안 रखेंगे त़्म ऊम लोग लेखेंगे जहें एंडर्वर रख देंगे तो यम बराबर अंडर रूट में M1 कमान के हमारे पास I pi r1 square I pi r1 square का whole square plus I pi r2 square का whole square तो I pi square I pi square common तो यम बराबर under root में I square pi square be common तो बचा कि हमारे पास R1 यहां पर है मारे पास pi r2 square तो लिखेंगे R1 square अब दोनों की तरज़ा कि हमारे पास R है तो हम लोग यहां पर ध्यान दखना यहां पर ध्यान दखना कि यह बचेगा R1 square plus R2 square लेकिन देखो बुक में आपके answer में देखो दोनों की तरज़ा R है तो हम लोग कहेंगे कि इन दोनों को बाहर निकालेंगे तो यहां बराबर I pi और under root में इसी लिखेंगे हम लोग R square का whole square और प्लस यह लिखेंगे हम लोग R square का whole square ठीक है अब यहां पर हो जाएगा I pi अब यहां पर इन दोनों को जोड़ेंगे तो जगा 2 R की घाच चार तो इससे बाहर निकालेंगे तो यह बराबर I pi R square under root दो यह हमारे पास है परणामी चुम्ब की आघूण यही हमारे पास क्या है परणामी चुम्ब की आघूण sure clear the next question हमारे पास में आप गानमबर तो लिखेंगे उत्तर चार और गाह चार के गां में हैं Wbidosa की तरणगे क्या है Wb specimen की तरणगे क्या है चित्र की साहिता से समझाई तरनगे अनुप्रस्त परकति की हो तो एक स्रेट में पूछा जा रहा है तो इसका मतलब है इसे कहते हैं तो इसकी जो चितर है इस तुम्ब की चेत्र के डिशा अब विद्द्धु च्चेत्र के अकॉर्डिंग तो धाराए ऐसे प्रवाइद होती है चुम्बिकी छेत्रे एक और्डिंग धाराए जो है इस परकार से प्रवाइद होती है ठीक इस परकार से इसमें अगर बिद्दु छेत्रेखा दिखाएंगे तो हम लोग ऐसे दिखाएंगे ठीक है इसमें दिखाएंगे तो हम लोग ऐसे दिखाएंगे ऐसे दिखाएंगे ये सब में बनाएंगे हम लोग ठीक है तो इस परकार से इसमें सीधी एक बार हम लोग मनलब बिदुच छेतरे और चुम्बिकी छेतरे और परकार संचन की दिशा तीनों ही एक दूसरे के कैसे होते है लमवत होते है तो बिदुच छुम्बिकी तरंगे क्या है वह तरंगे जिनको संचन के लिए माध्यम की अवशक्ता नहीं होती है बिनान माध्यम के भी संचर्थ हो सकती है उस तरंगों को अमलोग विद्धु चुम्बिकी तरंगे कहते हैं और यह अनुपरस्थ क्यों होती है क्योंकि स्रंग गर्त स्रंग गर्त करते करता आगे क्यों संचर्थ होती है और इसको चलने के लिए माध्यम के भशकता नहीं होत चार और घा चार के घा में हैं एक संयुक्त सूच मदर्सी का नामांकित किरण आर्यक बनाई है जब अंतिम प्रतिविम अनंद पर बन रहा है केबल चित्र ही बनाना आपको जब अंतिम प्रतिविम अनंद पर हो तो संयुक्त सूच मदर्सी संयुक्त सूच मदर्सी जब दर्शी जब अन्तिम प्रतिबिम्ब अनंद पर हो कहां पर हो अनंद पर हो दोखो यह हम लोग यूँ छोटा सा उत्तलेज बनाएंगे ठीक बस यही अंतर होता है सायूक तुम्हें खगोली में खगोली में सबसे पहले बड़ा और बाद में चोटा इस सबसे पहले हम लोग चोटा फिर बाद में लिखते हैं लोग बड़ा तो यह है उत्तलेज की मुक अक्ष यह हमारे पास उत्तलेज इस लेंस को हम लोग क्या कहेंगे जानते हो अभी द्रश्चक लेंस कहेंगे तो इस इसा कोई भी लेंस हो उसमें से दो किर्णे निकलती है एक किर्णे जो परकाशिक केंदर से होकर जाती हो सीधी निकल जाती है ठीक है और एक किर्णे अगर मुकक्ष के समानतर हो तो फोकस दूरी से होकर जाएगी अगर फोकस दूरी से आती है तो फिर मुकक्ष के समानतर हो जाती है किर्णे ठीक है तो इसमें से हम लोग दो किर्णे निकाल रहे है देखो यह किर्णे तो मुक अक्षा यह सीधी निकल जाई है मालोग यहां पर बस्तू है यहां पर क्या है बस्तू है बस्तू को लिखते हैं हम लोग O से और यह हमारे पास A और B ठीक है बस्तू है बस इस तरह से, यह किरने मुकक्ष के समानतर है, जो किरने मुकक्ष के समानतर होकर जाती है, वो फिर फोकस से होकर जाती है, एक किरन जो है वो परकाशी केंदर से होकर जाती है, जो किरन परकाशी केंदर से होकर जाती है, वो किरन सीधी निकल जाती है इसे, यह, यूँ, टिक, स प्रतिभिम्ब से हम लोगों को मज़ा नहीं आया क्या किए इसके पास और एक बड़ा सा उत्तल लेंस बनाते हैं और एक बड़ा सा उत्तल लेंस बनाते हैं यूँ ठिक और यहां पर यह परकाशी के अंदर पर अभिलाम यह परकाशी के अंदर हम लोग सीवार सीटू लिख रहे हैं अब इसको क्या करते हैं यहां से अब इसको मानते हैं कि यह बस तू है तो यहां से दो किरने ले जाओ, एक किरने यह जो मुकक्ष के समानतर होकर जाती है, जो किरने मुकक्ष के समानतर होकर जाती है, वो फिर कहां से होकर जाती है, फोकस से, तो यह फोकस से होकर जा रही है, ठिक फोकस से होकर जा रही है, और एक किरन परकाशी केंदर से होकर जा तो इन दोनों का मिलना तो हो जाएगा, असमभा हो तो फिर प्रतिम बनेगा नहीं, दोनों मिलेंगे नहीं तो प्रतिम बनेगा नहीं, तो इसको आभाश मान लेते हैं और पीछे की और खीच के लिए आते हैं, ठीक, पीछे की और खीच के लिए आते हैं, यूँ, यूँ, अ आपरोब काफी दूर जाकर अनंद पर प्रतिम बनेगा तो बस यही है कि यही है क्या किरण आरेग कि आप लोग हैंडिंग डाल लेना न कारकों तो कारक आपको बता डिते हैं आप लूग ध्यरंद कनदद को करती हैं कि जो यम है आवर्धन चमता आवर्धन चमता जिसको लिखते हैं हम लोग यम से यम बरावर फार्मूला है एक बटे याफी फार्मूला नहीं यम जो है ये अनुकर्मानुपाती है एक बटे याफी मनला ब्यूत कर्मानुपाती है तो नेत्रिका की जो फोकस दूरी है इसके बियूत क्रमानुपाती है अर्थाद हम लोग कहेंगे अर्थाद हम लोग कहेंगे आवर्धन छम्ता ठीक है जो यह फी है यह आवर्धन अच्छा इस पर कोशन क्या है किन कारकों पर निर्भर करती है तो हम लिखेंगे आवर्धन छमता आवर्धन छमता ठीक आवर्धन छमता के लिए के लिए यह है नेत्रिका की फोकास दो लिए ठीक है तो नेत्रिका की फोकास दूरी कम होनी चाहिए कम होनी चाहिए और नमबर दो भी आपको बता देते हैं नमबर दो जो है अभी द्रश्चक लेंस की फोकास दूरी जो है यह भी कम होनी चाहिए फोकस, दूरी, कम होनी, चाहिए, ठिक, यही कारक है, कारक क्या है, कारक को पर निर्भर करता है, बस यही है, अब देखो आप लोग, कोशन नमबर जो है आपका, इंग्या नमबर, इंग्या नमबर में क्या है, समझना आप लोग, इंग्या नमबर में है, किसी बिशिष्ट, यह काम करते हैं, पहले आप लोग इतनी को शॉट कर लो, तो आगे कोशन करते हैं, अब देखो कोशन नमबर हम लोग करेंगे, चार का इंग्या नमबर है, चार का इंग्या नमबर में देखो क्या है, इंग्या नमबर में है, किसी बिशिष्ट, परमाडू का उर्जा इस्तर आरेक्स, चित्र में प्रदुशित है, चित्र इस प्रकार से है, उस्तर हम लोग करेंगे चार उत्तर चार और इंग्या इंग्या नंबर में इस प्रकार से हैं चित्र C और ये है E C ठीक है फिर B और ये है E B और A ये है E A ये उर्जा इस्तर है उर्जा C से Electron C से संक्रमण करके पहुचा A पर Electron संक्रमण करके C से पहुचा B पर Electron संक्रमण करके B से पहुचा आपका A पर ठीक है ये इस प्रकार से उर्जा इस्तर आरेक है तो किसी परमाडू का उर्जा इस्तर आरेक आपके चित्र में है इस तर सी से ए का उथ्च सर्जण संकरमण में 1,000 एंगस्ट्रॉम 1,000 एंगस्ट्रॉम बिलकुल तरह है और सी से बी उथ्च सर्जण संकरमण 5,000 एंगस्ट्रॉम तरंगतरफध होती है कि तुम लोग कहेंगे C से A में तो जो संकरमण है तो हम लोग कहेंगे हमारे पास है 1000 एंगेश्ट्राम और जो C से B है C से A और C से B है C से B C से B जो है हमारे पास यह हमारे पास है 5000 एंगेश्ट्राम और B से A B से A जो हमारे पास है लेमडा का मान यह हम लोग ग्याद करेंगे यह हमारे पास इसका जो तरंग धैर है 1000 एंगेश्ट्राम और यह तरंग धैर हमारे पास है 5000 एंगेश्ट्राम यह हम लोग जो है ग्याद करेंगे ठीक है तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे C से A C से A में संक्रमण उर्जा इस्तर C से A में संक्रमण उर्जा इस्तर उर्जा इस्तर को हम लोग simplify में हम लोग E से लिख सकते हैं और संक्यत के लिए C A है तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर E बराबर E A माइनस E C ठीक E A माइनस E C अब एक चीज़ देन रखना है E का अच्छा एक फर्मूल तो हम लोग जानते ही है E का मान क्या होता है E का मतलब क्या है उर्जा जो कि हम लोग जानते कि H C बटे लेम्डा इसका फर्मूला होता ही है तो हम लोग कहेंगे H C बटे लेम्डा hc बटे λेम्डा अब यहाँ पर समझना आप लोग कि इसे लिख रहे हैं हम लोग बराबर ea minus ec हाँ h कमान हम लोग चानते 6 देस हम लोग 6 into 10 की घात minus 34 c कमान 3 into 10 की घात 8 लेम्डा कमान देखो c से a तो c से a में लेम्डा कमान हमारे पास क्या है a1 000 एंगिस्ट्राम को हम लोग मीटर में कन्वर्ट करना कर सकते हैं जब मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हम लोग कहेंगे 10 की घात minus 10 10 की घात minus 10 अब यहाँ पर हम लोग इसको गर electron bolt में convert करना चाहें तो एक दिस हम लोग 6 into 10 की घात minus 19 अब हम लोगों किसमें कनवर्ड कर लिया है एलेक्टरान बॉल्ट में जब इसको कंपलेटली हम लोग करेंगे तो ई-माइनस एसी बराबर हम लोग करेंगे तो हमारे पास सम्थिंग के बाद माइग करना पीट करना स्टार्ट करते हैं दसमलों दसकी घात बगएर हम लोग अटाएंगे चलो डर्क लिए अंसर लिख देर हैं अब लोग इतन तो कर ही लेते हो वह पता है तो बारा दसमलों 375 बारा दसमलों 375 इलक्ट्रोन बोल्ट अब हम लोग निकालेंगे संक्रमण फिर से सी से बी संक्रमण में उर्जा सी से बी में संक्रमण में उर्जा इस्तर आरेक तो उर्जा इस्तर हमारे पास अब इसमें लिखेंगे हम लोग यहां पर C A तो A C हुआ तो B minus C बराबर यही H C बटे λेम्डा ठिक H C बटे लेम्डा लेम्डा का मान के वाल convert करेंगे हैं पर हम लोग तो यहां पर लिखेंगे हम लोग H का मान हमारे पास क्या है जानते हो माइनस 34 3 x 8 बटे लेम्डा का मान हमारे पास 5000 अंगेश्टरम है तो 5000 अंगेश्टरम को 10 की गात माइनस 10 और 1.6 इंट्रो दसीवत माइनस 19 यह हम लोगों ने इलेक्टरोन बोल्ट में कनवर्ट कर लिए ठीक है इसको जब हम लोग नहीं B से C से B है तो C से B तो मैं मिलेगा completely जो है 12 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 जिसे चलेंगे हम लोग ठीक और यहां पर छलो ड्रेक्ली हम ड्रेक्ली आंसर रखे दे रहे हैं क्याँ कर लोग हैं तो हम ड्रेक्ली आंसर ही रख दे रहे हैं तो आंसर आपके पाझे आज जाएगा यह 12 14 12 275 लगभग 12 14 275 11 अब जो है हम लोग क्या निकालेंगे B से A B से A B से A B से A का मतलब क्या जानतो अब लोग B से A में संक्रमण उर्जा इस तर मतलब हम लोग कहेंगे E A माइनस E B अब एक काम करते है कि समी करण कुछ मिश्ट यह दोखो यहां पर हाँ अगर समी करण इन दोनों को घटाते है समी करण एक और समी करण दो माल ले इसको समी करण एक और समी करण दो माल लेते है तो हम लोग यह तो ग्याद करेंगे तो हम लोग एक काम करते हैं समी करण एक और दो को घटाने पर तो जब घटा देंगे तो EA-EC बराबर 12.375 और यह हमारे पास है EB-EC बराबर 2.475 अब यह माइनस प्लस माइनस जब घटा देंगे तो इससे यह कैंसिल यह हमारे पास हो जाएगा EA-EB बराबर यह हमारे पास 5-5 0, 7-7, 0 यहाँ से एक लेंगे हमारे पास हो जाएगा 13-9 और यहाँ पर 11 से हमारे पास बचा 9 तो लगभग 9.9 electron bolt लगभग तो हमारे पास क्या जाएगा लगभग 9.9 electron bolt यह तो ऊर्जा इस तरह है तो हम लोग कहेंगे EA-EB बराबर हमारे पास फार्मूला होता है HC बटे लेमडा यहाँ पर इसका मान हमारे पास है 9.9 बराबर H का मान है 6.6 इंटू 10 की घाद माइनस 34 और इंटू 3 इंटू 10 की घाद आड बटे लेमडा का मान हम लोग ज्याद करने जा रहे है इसको पहुचाओ यहाँ पर इसको पहुचाओ यहाँ पर तो लेमडा वराबर 6.6 इंटू 10 की घाद माइनस 34 इंटू 3 इंटू 10 की घाद 8 बटे 9.9 9.9 जीरो जीरो भी रख सकते हो या किवल 9.9 अब इसको electron bolt में convert करने के लिए हम लोग 1.6 इंटू 10 की घाद माइनस 19 से गुड़ा कर लेंगे तो लगभग जब इसको ठीक 1250 इंगे स्ट्रम अब देखो हम लोग करेंगे कोशन नंबर नेक्ष्ट कोशन नंबर हम लोग करेंगे पांच पांच एक बायू यान के पंक फैलाओ की लंबाई यल मीटर है तथा न्यू मीटर प्रति सेकेंड की वेक से उत्तर से दच्छर दिसा में उल्ड रहा है प्रतिवी के चुम्ब की चेत्र का 36 घटक एच बीबर एक चीछ आपको पता दे कि चुम्ब की चेत्र का 36 घटक वाले जो है नमन कोड नती कोड दुइकपात कोड यह लेसन भू चुम्बकत का जो लेसन है आपकी बार हटा दिया गया है तो आपकी बार NCRT सेलेवरस में न वहां तर लगायाता है बोल्ट मीटर B का प्रतिरोद 6000 ओम है तार पर बिंदू C बिंदू A से एक चौथाई दूरी पर हैं बोल्ट मीटर का पाठियांग क्या है तो सबसे प्रतिव चित्र इस परकार से है चित्र बना के आपको बताते हैं पांच का आपका है खा तो लिख यहां पर आपका बोल्ट मीटर है यू यहां पर यह पर यह परतिरो यह है आपका प्रतिरोधकता और यहां पर हमारे पास है C यहां पर है A यहां पर हमारे पास है C और यहां पर है B यहां पर है B और यह जो बोल्ट है इनके बीच यह है 220 बोल्ट ठीक हाँ देखो अब हमारे पास क्या-क्या मान है हम लिख रहे हैं हमारे पास मान क्या-क्या है मान है मारे पास A B का प्रतिरोध तो लिखेंगे R A B बराबर 12,000 ओम ठीक उसके सीरों के बीच बोल्ट बोल्ट तो हम लोग कहेंगे V A B V A B बराबर हमारे पास है 220 बोल्ट विभानतर लगाया गया है बोल्ट मीटर का प्रतिरोध 6000 ओम है बोल्ट मीटर का प्रतिरोध जो है यह 6000 ओम है तार पर बिंदू C पर बिंदू C पर बिंदू A से एक चौथाइ अब परतिरोद हमारे पास बारह गया है कितने एक चौथाई है एक चौथाई दूरी पर मतलब चार बाराबर भागों में इसको डिवाइट करेंगे काटेंगे तो चारती है बारा अर्थाद हम लोग इसको प्राप्त कर लेंगे 3000 ओम जो कि बोल्ट मीटर का प्रतिरोध है ठीक है और बोल्ट मीटर वी का प्रतिरोध हमारे पास 6000 ओम है और हम लोगों ने प्राप्त भी कर लिया अब जो 3000 ओम और 6000 ओम हमें पहले से दिया गया है यह दोनों हमारे पास किस किरम में हैं इस दोनों हमारे पास समानतर किरम में हैं तो हमारे पास तीन हजार इंटू छहजार बटे तीन हजार प्लस हम लोग लिखेंगे छहजार अब इन दोनों कम्पिलिटली जब लोग सॉल्ब कर लेंगे तो समझने हमारे पास सम्तिंन आ जाएगा दो हजार दो हजार ठीक चलो कहई से अपको दिखा देते हैं ये हो गया आपके पास तीन हजार इंटू छहजार बटे छहजह तिन नो हज़ार ठीक, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल और ये तीन दुनिच है तीन से तीन कैंसिल तो बराबर हमारे पास 2000 ओम ये तो AC हमें AB चाहिए न हमें क्या चाहिए ये AB तो हम लोग कहेंगे BC तो BC निकालेंगे तो R' BC हमारे पास अल्रेड़ी कितने ओम है AB तक AB तक 12,000 ओम है हम लोगों ने AC AC डैस में में कितना प्रत की 2000 2000 माइनस कर देते हैं तो हमारे पास बचे का केबल 10,000 सुरी एंगेश्ट्रम बता रहे ओम कितना बचे का 10,000 ओम R' BC में यहां से यहां तक कितना बचा हमारे पास 10,000 ओम बचा रुक जाओ एक बड़ कोई मिश्टेक तो नहीं है मिश्टेक कुछ है यहां पर हम लोगों ने 2000 तो प्राप्त कर लिया 12,000 माइनस यह बोल्ट मिटर बार प्राप्त के हम लोगों ने 12,000 माइनस 3000 अर्थाथ हम लोग कहेंगे 9,000 ओम यह 3000 यह नहीं संदागी यह माइनस करेंगे हम लोग तो यह हो जाएगा हमारे पास 9,000 अब अमसे पूछा क्या है बोल्ट में का प्राप्त हैं, हम लोगों गैत्कर लेंगे तो A और B के बीच हम लोग बोल्ट प्राप्त हैं कौन सा question है चलो थे पांच में का खा. तो 5 में का खा. 40 Dal 50 कि चालीस बोल्ट दिया गया है. चलो. अब भी देखो आगे. अब हम लोग A वा B के बीच, हम लोग निकालेंगेS A वा B के बीच परतिरोध. तो A वा B के बीच हम लोग निकालेंगे परतिरोध. जब पृतिरोध गयत करेंगे तब ही गयत कर पाएंगे हम लोग तो हमारे पास है हमारे पास क्या-क्या दिया गए एक हम लोगों ने गयत किया 2,000 2,000 एक हम लोगों ने गयत किया कितना 9,000 9,000 तो टोटल हमारे पास कितना बना 11,000 ओम बना ठित अब हम लोग जानते कि फार्मूला ओम के नियम से आई बरावर वी बटे आर अर्थाद हम लोग कहेंगे वी हमारे पास 220 बोल्ट है आर हमारे पास कितना है 11 हज़ार 10 से 10 कैंसिल 11 दूनी 22 और यह हो जाएगा 2 बटे 100 अर्थाद आई बरावर हम लोग कहेंगे कि 2 बटे 100 ही रखो अब हम लोग बोल्ट मीटर का पाठयांग गयाद करेंगे तो बोल्ट मीटर का पाठयांग आराम से गयाद कर सकते हैं हमारे पास क्या है आई है तो वी वरावर हमारे पास 860 किन पार कमान हमारे पास है हम लोगों ने गाइद किया कितना 2000 गाइद किया था ठीक है अब 2 0 से 2 0 कैंसर बीस दूरे चालिस बॉल्डत तो वी BAV trials वी बरावर हमारे पास किया हो चालिस बॉल्डत हम लोगों ने AC वाला इस ली यह इतने के बीच गयात करने हैं नहीं को इसलिए हम लोगों ने इतना सब कुछ ताम जाम किया ठीक अब देखो next question तो short कर लो इतने में अब देखो question हम और हम लोग जो करेंगे हम लोग पांच में का गा पांच में क्या है आप लोगों से हमबल request है कि इसको जो है आप लोग से एक जिट कर लिजी एक निरीट चार में इसको हम बता चुके हैं अब अगर इस वीडियो में हो ठीक है अब आगी question देखिए आपका sad 4 question number कि आपको काफ सिदरी कोशन हें कुशन मिलगें तीसरी का खां तीसरी का थीसरी खां आम बता चुके हैं तो सेट 4 तीसरी खां अब देखो आप लोग कोशन नमबर पांच में का घा पांच में घा में चित्र में प्रदर्शित एक पारदर्शी गुटके एनी सलेव के प्रष्ट एबी पर प्रकाश की किरान 45 डिगरी कौन पर आपतिद होती है गुटके के पधार्थ के नियूंता अप्रदरंग यन कमान आप लोग ज्याद कीजिए जब प्रकाश किरान का उच्छ बीसी से पूर आंतर प्रवारतन होता है देखो तो हम लोग करेंगे पांच में का घा पांच में का घा तो उत्तर हम लोग करेंगे पांच और घा ठीक पांच और घा तो पांच के घा में हैं इस प्रकार से पहले हमारे पास एक और यहां पर है अभी लंब और इस प्रकार से किरने आपस्तित हो रही है जो की 45 डिग्री पर है और यहां पर अपवरतनाग यन है और यहां पर हमारे पास भुज्जाए A B C D है A B C D है अब देखो यहां पर जब हम लोग ग्याद करेंगे तो हम लोग चित्रा अनुसार हम लोग जानते हैं इसनेल चित्रा अनुसार नहीं हम लोग लगा देंगे इसनेल का नियम इस नेल का नियम क्या होता है जानते हैं अब लोग साइन आई बटे साइन आर तो यन बराबर साइन आई बटे साइन आर यन का मान हम लोग जो है देखो यहां पर यन का मान ग्याद कीजिए तो यन का मान जो है हम लोग ग्याद करेंगे यन का मान जो है हम लोग ग्याद करेंगे अब यहां पर हम लोग कहेंगे यन बराबर आपतन कोड आई तो साइन पैतालिस बटे अब देखो साइन आर को हम लोग साइन आर ही लिखेंगे कि साइन आर का मान हमारे पास बिल्कुल कुछ भी नहीं है तो हम लोग कहेंगे sin r sin 45 का मान हम लोग जानते हैं कि sin 45 का मान 1 बटे अंडर रूट 2 तो ये n बरावर 1 बटे अंडर रूट 2 sin r sin को यहाँ पहुचा दो n को यहाँ पहुचा दो sin r बरावर 1 बटे अंडर रूट 2 n अभी हम लोगों ने कुछ भी नहीं गयाद किया केवल साइन आर हम लोगों ने गयाद किया अब यहाँ पर एक चीज आपको नोटिस करनी है कि हम लोग यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक प्रेश्ट A भी तो हम लोगों ने कर लिया हम लोगों गयाद करेंगे प्रेश्ट अब प्रेष्ट BC के लिए मतलब समझना यहां पर इनका लास्ट में यह करतन है यह सुद्ध प्रकाश किर्ण का ऊर्ध प्रष्ट BC से पूर्ण आंत्रिक पराबरतर होता है तब तो इसलिए प्रष्ट BC के लिए ग्याद कर रहे हैं तो BC के लिए हमारे पास एक बटे यं बराबर फिर पूल अंतरिक परावर्तर नोग जानते फार्मूला किया ओते हैं तो न बराबर एक बटे साइन सी तो हम लोग कहेंगे की यंबराबर एक बटे साइन अब BC का मतलब है में 90 से माइनस कर रहे हैं तो हमारे पर मिनश नबबे साथ học rapid तो यह एंपर यहनं बराबर हमारे पास एक बटें ब्रॉंड और साइय नबबे साथ एक बदो को वर्ग करके जोडने पर यह क्लास 11 थी कि मैथ में लोग पढ़ चुके था बाद दिक्कर आ सकती वालो को वर्ग करके जोडने पर तो इसका वर्ग करेंगे तो यह जगा साइन स्कोईर आर पर इसे से अब कर एंके दोंata रहेंगे जोडने तो यह जाएगा कॉश स्कोईर आर बराबर से एक बटे दो एन इसकोईर एक बटे आप दो एं स्कोईर प्लस एक बटे आर l sq ृ सो यह एक इं दोनों बराबर तीन बटे दो अर्थाथ हम लोग कहेंगे यन बराबर अंडर रूड तीन बटे दो मैं लोग यह दोनों यह अंडरूड का अंदर है यह न बड़ाबर अंडर रूड 3 बटे 2 देख लेते हैं अगबर अंसर क्या है इसका अंसर अंसर ठीक है अंडर रूड 3 बटे 2 तो हम लोग कर लेंगे इसका अंसर अंडर रूड 3 बटे 2 अब देखो question number जो है हम लोग करेंगे इसका अथवा, पांच में का घा का अथवा, तो हम लोग लिखेंगे उत्तर पांच और घा और अथवा, उत्तर पांच घा और अथवा, दो पांच घा और अथवा, अथवा में हैं, दस सेंटीमीटर वकरता तिरजा वाले, फबसे पले हम लिख लेते हैं, NG वराबर हमारे बसकाच का अपवरतनांग है हमारे पास 3,2 इसके बाद NW, एनि जल का अपवरतनांग हमारे पास 4,3 दस सेंटीमेटर वकरता तिरजा वाले, दस सेंटीमेटर वकरता तिरजा वाले, ठिक, हाँ, और दुई उत्तर लेंस, संपर्क रखें, दोनों भी लेंसों के 20 जल में भरा है, सायोक लेंस की 16 प्रकरती ग्याद कीजिए, और चित्र देखें, चित्र हमारे पास दिया गया है, चित्र आप लोग देख सकते हो, इस प्रकार से है, यू, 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 और यू उत्तर लेंस भी है, जो की इसमें जो है, हम लोग जल भर देते हैं, ठिक, यू, अब हमारे पास तिर्जा जो है, 10 cm है, तो हम लोग कहेंगे, आर बराबर हमारे पास क्या है, 10 cm, यहाँ पर हम लोग फार्मूला लगा देंगे, फार्मूला क्या लगा देंगे, समझना अब लोग, lens maker का formula हम लोग जानते है lens maker के सूत्र से यह पतले lens के लिए सूत्र तो 1 बटे यप बराबर n-1 और 1 बटे r1-1 बटे r2 ठीक 1 बटे r1-1 बटे r2 इस formula से हम लोग लगाएंगे यहां पर 1 बटे f को तो 1 बटे f लिखेंगे यहन का मान हमारे पास हम लोग लेंगा अभी जल में 4 बटे 3-1 अब बात आती है r1 और r2 की r1 और r2 की तो अभी हम लोग r1 r2 कुछ नहीं ले रहे हैं हम लोग क्या कर रहे हैं कि 1 बटे r और 1 बटे r r1 r2 दोनो ही r लेकिर हमारे पास धेनकना कि अगर सापेक्ष में आते हैं तो 1 r प्लस में विप्रित जाते हैं तो 1 r हमारे पास तिरजाक्या हो जाएगी माइनस में तिरजाक्या हो जाएगी हमारे पास माइनस में तो मान लोग कि यहाँ पर हम लोग यह R हमारे पास minus में तो यह हमार प्लस में तो यहां पर हम लोग कहेंगे 4 3 1 3 4 से गड़ गया तो हमारे पास 1 बटे यह बराबर 1 बटे 3 into 2 बटे R अर्थाथ हम लोग कहेंगे 2 बटे 3 R कौन सा अपवरतनांग से हम लोग जल का जब अपवरतनांग लेंगे अब फिर से एक बार समझना फिर से एक बार हम लोग फार्मूला लगा देंगे फार्मूला लगा देंगे 1 बटे यह बराबर यन माइनस 1 1 बटे R 1 माइनस 1 बटे R 2 यह फार्मूला एक बार औल लगा देंगे जब एक बार ALL लगा देंगे तो हमारे पास यहां पर हम लोग लेंगे एक बटे यख बड़बर यहां पर तीन बटे दो माइनस एक अभ आती है R1 और R2 की जगा हम लोग क्या लेंगे, ठिक, R1 और R2 की जगा, तो अब की बार आर तो इससे यह cancel तो हमारे पास minus 1 बटे आर अब एक काम करते हैं focus दूरी को हम लोग F1 F2 बना लेते हैं और हमारे पास क्या है सहयोक्त लेंस की चमता यह पी ग्याद करेंगे न हम लोग क्यात करेंगे पी और प्रकर्ती भी हम लोग ग्याद करेंगे सहयोक्त लेंस की चमता तो हम लोग कहेंगे यह बराबर समझना अब लोग यह बराबर हमारे पास formula होता है 1 बटे F1 प्लस 1 बटे F2 तो 1 को 1 कर लेते हैं 1 को 2 कर लेते हैं एक चीज समझना अब लोग चीज आपको यह समझना है इसमें जो हम लोग फोकस दूर करेंगे प्लस 1 बटे F1 और एड करेंगे इसमें क्यों इसकी अगर लेंगे हम लोग तो देखो इसमें क्या according है यहां पर आपको दिखाते हैं कोश्चन के एकार्डिंग ही हम लोग लेंगे इनका कहना है कि दोनों लेंसों के बीच जल है तब इसी लिए हम लोग एक बटे एप बन हो लेंगे तो हमारे पास यहां पर समझना, एक बटे याफ बराबर, एक बटे याफ बन कमान क्या हमारे पास? याफ बन कमान हमारे पास दो बटे तीन आर, प्लस दो बटे, एक काम कर लो, अब लोग इसको बाद में निकालते हैं हम लोग इसको इसको एप टू मानो और इसको एप बन मानो तो एक बटे माइनस माइनस एक बटे आर माइनस एक बटे आर दो बर हां तो एक बटे अब बर दो बटे तीन आर माइनस दो बटे आर अर्थात हम लोग कहेंगे तीन आर एल्सियम है तो दो और माइनस 2-3-6 तो 4R तो 1 बटे यव बराबर माइनस 4 इंटू 3 इंटू R कमान 10 है तो हम लोग कहेंगे यहाँ पर 2 दूनी 4 और ये 5 थिक तो हम लोग कहेंगे कि ये 2 बटे 15 अब जंता गयत करेंगे तो P बराबर फार्मूला एक बटे f उभी मीटर में वी किसमें मीटर में तो P बराबर हम लोग लिखेंगे माइनस 2 बटे 15 मीटर के लिए लोग इंटू पिंटे क्या करेंगे हम लोग 100 थिक तो 5 से काटो तो 5 से जब काटेंगे हम लोग तो 5 दूनी 10 20 दूनी 40 तो माइनस 40 बटे 3 तो P बराबर माइनस 13 तिया 49 तो 13.3 मीटर बस यही हमारे पास आंसर है यही जो है हमारे पास आंसर है ठीक है अब देखो question number हम लोग करेंगे next जो हमारे पास है इंग्या number 5 का गौस के नियम का उप्योग करते हुए तो यह अनंत लंबाई की एक समन सीधी तो यह question हम लोग कर चुके है यह question हम लोग set 3 6 में कर चुके है set 3 question number 6 आप लोग उसको जाकर बिजिट कीजिए आप लोग उसको आपर देख सकते हुए question हम लोग कर चुके है ठीक है तो इतने को पहले shot कर लोग प्रकाश का विवरतन क्या है एक वर्णी प्रकाश का विवरतन के रूप में केंद्री उचिष्ट कोड़ाई दोस्तों आपको बता देगे यह कोश्चन भी हम लोग कर चुके हैं क Edwards पणते आरे 2022 का सेच पहिला कोशन 6 आत्तव हम लोग कर चुके हैं उसको जांगे जरूर बिजट कर लेजीए अब तो लिखेंगे उत्तर domainigne अध्वा पतार चय में प्रकाश को प्रियुक्त किया जाता है इस लेटों के बीच के दूरी एक मिली मीटर था सिलीटों वा परदों के बीच के दूरी एक मीटर है तब ग्याद कीजिए नमबर एक छह जार एंगस्ट्रम तरंग्धर के लिए परदों की उच्छिष्ट अधिप्ति फ्रिंजों की दूरी अब लोग ग्याद करोगे फरें ग्यानना लेमड़ बन हमारे पास क्या है 6600 सोब्म जो है अब हमारे पास इसको में सउतर कर न चाहीं तो मितर करना चाहिए और यह 5,000 x 10,000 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 x 10 मिٹर, मिम्म लोगों ने इसको क्या कर लिया ? मिνε मेंule तो करक्ते सकते हैं कि एक हे तो हम लोग करे सकते हैं एक ंटू 10 की घात माइनस 3 यह हो जाएगा मीटर और परदे की बीच की दूरी जो है 1 परदे कीी बीच की दूरी एक मीटर हящ हाँ दोनों पर्दों के बीच के दूरी जो है यह भी हमारे पास एक मीटर है तो हम लोग कहेंगे जो कैप्टल डी है यह हमारे पास है एक मीटर इसको मिली मीटर हाँ तो दस इंटू दस की खात में इस थी ठीग है अब देखो यह पर हमारे पास इनका पहला कोशन है तरंग धैर के लिए परदे पर केंद्री उच्ष्ट से दूती अधीप्ति फ्रिंजों की दूरी तो फार्मूला लगा देंगे हम लोग सबसे पहले पहला नमबर हमसे पूछ रहा है इनका कहिना है छहाजार एंगस्ट्राम तरंग धैर के लिए परदे पर केंद्री उच्ष्ट से दूती अधीप्ति फ्रिंजों की दूरी तो हम लोग लिखेंगे एक्स बराबर हमारे पास है 2 n-2 फार्मूला 2 n-1 वाइटू तो 2 Amanda की दिलिमडगे टू दे टूडी तो अब समझें आप लोग यहां पर जो है मान रखेंगे तो एक्स टू बराबर तू इंटू दुती है तो एनकंमा मैंस एक औरिटे दू और डी कमान हमारे पास एक और लेंड़ा कमान हमारे पास है छ ciudad से न तो श कर लोग कर लेंगे दो तो नहीं 4 से घड़ा लेंगे तो 3 तो यक्स्टू बराबर हमारे पास 3 बटे 2 इंटू 10 से 10 कैंसल कर लो तो 600 इंटू 10 की घात माइनस 10 बटे 10 की घात माइनस 3 इसको काटो 2 3 6 तो 3 तरह का 9 तो यक्स्टू बराबर 3 तरह का 9 इंटू 10 की घात यह दो एक दो माइनस 10 और प्लस 3 अर्थत 5 तो यह जाएगा 9 इंटू 10 की घात माइनस 5 तो माइनस 5 हम लोग लिखेंगे क्या दिर आंसर अपके बर चेक कर लेते हैं 0.9 mm तो 0.9 mm पांच सही है एक बर चेक कर लेते हैं पांच यह दो तो हम लोग कहेंगे एक स्टू बराबर हमारे पास जुर्द समलों 9 यह जाएगा मिली मीटर और मिली मीटर में करेंगे तो यह हमारे पास जाएगा मिली मीटर अब देखो अब देखो हमारे पास दूसरा कंडीशन का क्या कहना है दूसरा कंडीशन में इनको कहना है कि 5000 यह जाएगा यक्स त्री बराबर यंडी लेमडा बटे यह दीप्त के लिए यह अधित के लिए अब लोग गयात करेंगे दीप्त के लिए तो यह जाएगा मारे पास है 2D तो देखो यहाँ पर हम लोग मान रख देंगे ठिक मान रख देंगे हमारे पास तो यक्स 3 बराबर यह 3 इंटू डी का मन हमारे पास क्या है एक इंटू लेमडा का मन हमारे पास क्या है 5000 और इंटू 10 की घात माइनस 10 और 2D का मन हमारे पास है 10 इंटू 10 की घात माइनस 3 एक्स 3 बराबर यह जगा 3 पचे पंदा तो 3 पचे पंदा इंटू 10 की घात 1, 2, 3 1, 2, 3 तो 3 प्लस 3 माइनस 10 तो एक्स 3 बराबर एक पंदा इंटू 10 की घात यक्स्तिरी बराबर एक दिसमलो पांच मिली बोल्ट क्या है मिली मीटर है मिली मीटर ठीक है अब देखो हम लोग तीसरा तीसरे पार्ट को भी गयाद करेंगे तीसरे पार्ट में हमसे यह है तीसरे पार्ट में तीसरे पार्ट में इनका कहना है कि केंदरी उत्षिष्ट से ब लेंडा 1 बराबर, दोनों समपाती होता है दोनों बराबर तो लोग लगा धेंगे Hem लगा गेनिके है 1 प्लेस 1 लेंडा 2, बात यह है कि लेंडा 1 ऑर लेंडा 2 मतलब समझना यहां पर हम लोग सब्ले나 हीन कमान ग्यात कर लोते हैं यन और लेमडा 1 का मान हमारे पास है 6,000 इंटू 10 की घात माइनस 10 और यन प्लस 1 और इसका मान हमारे पास है 5,000 इंटू 10 की घात माइनस 10 तो ये यन और ये आपके पास एक काम करते हैं 10 की घात माइनस 10 से 10 की घात माइनस 10 कैंसिल 3, 0 से 3, 0 कैंसिल तो यन इंटू 6 बराबर ये बचा 5 और यन प्लस 1 अंदर गुणा करो तो 6 यन बराबर 5 यन प्लस 5 इसको इदर पच्छांतर कर दो तो हम लोग कहेंगे 6 यन माइनस 5 यन बराबर हमारे पास 5 तो यन बराबर 5 अभी यन का मान नहीं गयत करेंगे हम लोग हम लोग यहाँ पर अब एक चीज़ धन रगना हम लोग गयत करेंगे 6,000 6,000 अंगस ट्रम भी है और 5,000 अंगस ट्रम भी है तो हम लोग कहेंगे यक्स बराबर अब समझना यहाँ पर यक्स बराबर 5 लिखेंगे जाए क्हा है कूंच सा पांच ये पांच अब हमारे पांच जो मान दिया गया है एक स्मोह जीरो दीक स्म्न रोग Ш्ञ दिसम्ल जीरो लिखेंगे व्लोग कुपा सा 1 दॿसम्लोग navy यहां पर हम लोग ठीक तो यहां पर नहीं काटेंगे यहां पर हम लोग ठीक तो यहां पर 3 0 है हमारे पास तो यहां पर हमारे पास 3 3 6 4 हाँ यहां पर देखो यहां पर हमारे पास है 1.0 into 10 की घात minus 3 ठीक अब इसको completely जब हमोग solve कर लेंगे तो यक्स वराबर हमारे पास 5 into 6 into 10 की घात 3 minus 10 plus 3 तो यक्स वराबर 30 into 10 की घात minus 4 तो हम लोग कहेंगे यक्स वराबर 3 मिली मीटर तो यह आजाएगा हमारे पास यक्स तो यक्स हमारे पास क्या है 3 मिली मीटर ठीक है अब दोस्तों इतने को पहले आप लोग short कर लो फिर आगे question करते हम लोग करेंगे साथ को साथ में क्या है दो समांतर धारावाय चालों के बीच कार करने वाले बलके आधार पर एक एमपेर की परिभाषा कीजिए चित्र में तो एक एमपेर की परिभाषा कीजिए दो चालों के बीच कार करने वाले बलके एक एमपेर की परिभाषा दीजिए चित्र में दो समानतर चालकों में धाराय विपरीत दिशा में प्रवाइद हो रही है चालक एक्स में धारा आई क्या हो जिससे की बिंदु पी पर उत्पन पढ़ना में चुमगी चेत्र सुन हो चालक वाई पर धारा दस एंपियर है देखो यहां पर दगों हम लोग लिखेंगे उत्तर साथ उत्तर साथ तो हम लोग करेंगे उत्तर साथ साथ में है इस प्रकार से यक्स है यह जिसमें आई धारा प्रवाइद हो रही है नीचे की और और यह वाई है जिसमें धारा प्रवाइद हो रही है उपर की और और P बिंदू पर ये 10 Ampere की धारा है और ये जो है ये 10 cm है और ये 5 cm है ठिक 5 cm है अब देखो यहाँ पर हम लोग करेंगे कि फार्मूला क्या होता है B बराबर B बराबर फार्मूला चुम्बे की छेत ठीक है B बराबर चुम्बे की छेत ठीक हमारे पास फार्मूला होता है म्यूनाट बटे फोर पाई अच्छा 2 पाई होता है 2 का उपर निचे हम लोग गुणा भी कर लेते हैं ठीक है तो यह होता म्यूनाट बटे फोर पाई अब दूरी हम लोग लेते हैं दूरी क्या होती है दूरी लेते हैं अब समझना यहां पर हम लोग बी बराबर म्यूनाट बटे 2 पाई को तो 2 पाई लिखेंगे आई तो हमारे पास आई क्या हो सकती है आई हमारे पास अलग-अलग है तो समझना सबसे पहले म्यूनाट बटे 2 पाई इसको लिख सेंगा आई बटे अब आर यहां से यहां तक 15 cm पंदा इंटू 10 की घात माइनस दो चुम्बे की छेतर का मात्रक क्या होता है टेसला अब यह तो है कागज तल के लंबवत उपर की और की बात की गई है कागज तल के लंबवत उपर की और यह हम लोग किसकी बात कर रहे है कागज तल के लंबवत उपर की और है उसकी बात कर रहे है अब देखो B बराबर हमारे पास यहां पर X लग देते है X की बात हो गई अब B हम लोग जो हैं बॉय अब बॉय अगर हम लोग लेंगे तो हम लोग यहां से यहां पर धनक ना तो 5 cm लेंगे हम लोग तो 5 इंटू 10 की घात माइनस 2 चुम्बी की छेदर का मातरा क्या है टेसला अब ये क्या है जाएं तो कागज तल के लंवत ये अंदर की ओर है ये जो चुम्बी की छेदर है ये है कागज तल के लंवत अंदर की ओर की बात की गई है टेक इतना तो किलियर है उपर की ओर नीचे की ओर उपर के लिए हम लोगों ने दोनों को प्लस कर लिया नीचे की ओर के लिए हम लोगों ने माइनस कर लिया 10 से 5 घटाएंगे तो 5 हो जाएगा पांच दूरी हो जाएगे अब हम लोग जो है इनका कहिना है कि भिंदू P पर पाणव कि शेत्र सुन हो जाता है इसका मदलब है जो BX है अगर अगर अम लोग BY के बराबर करेंगे तो अमारे पास सुन ले सकते हैं बराबर अब एक चीज़ धेन रगना यहां पर यहां पर एक चीज़ धेन रगना कि एक मान हमारे पास 10 अंपियर हमारे पास दिया गया है नसकी घात – 2 बराबर यह मुशनında बटे er टू पाई और यह वर पास दसड़ाय मारे पास दसकी कहपे जो यहाँ पर हमारे पास 10 की गात्म आदें दो कैंसिल ठीक तो आई बटे पंदा बराबर 10 बटे पांच पांच तीया पंदा तो आई बराबर 10 तीया 30 एंपियर बस यही तो पूछा थमसे तुम लोग कहेंगे 10 तीया 30 तीस एंपियर अब देखो साथमे का अथवा तो हम लोग करेंगे साथमे का अथवा एकजाम में कोई एक करेंगे यहां पर हम लोग दोनों कर रहे हैं तो तर साथ और अथवा साथ में है नाभी किसंगलाइं प्रक्रिया समझाइए सब्सकां एक प्रकर्टी में इसा प्रकर्ती प्रोटान का द्रब्मान हमारे पास है लिखेंगे प्रोटान प्रोटान का द्रब्मान हमारे पास है एक दिसमलो जीरो जीरो साथ दो आट एटमॉस एटोमिक मास आफ यूनिट यहीं एएम यू एटोमिक मास आफ यूनिट निउट्रोन का द्रब्मान निउट्रोन का द्रब्मान एक दिसमलो जीरो जीरो आट छे साथ एटोमिक मास आफ यूनिट और इसके बाद लीथियम नाभिक का द्रब्मान लीथियम नाभिक का द्रब्मान साथ दिसमलो जीरो एक चार तीन छे एटोमिक मास आफ यूनिट और एक एटोमिक मास आफ यूनिट बराबर हमारे पास है नो सो एकतिस एम इवी मेगा एलेक्ट्रोन बोल्ड तो लीथियम में आप लोग कितनी आप लोग के उरजय दो निकलेगी यह इनका कहना है तो समझना सबसे पहली बात तो यह है कि फार मुला दखो तो मुल निखालेंगे लीथियम हमसे इनका कहना है कि लीथियम लीथियम नाभिक जैनि 3-117 नाभिक बनाए तो कितनी MEV उर्जा मुक्त होगी कितनी MEV मुक्त होगी सबसे पहले तो उपर हमारे पास 4 neutron और 3 proton हमारे पास संगलित होकर 4 neutron प्लस 3 proton का द्रबमान 4 neutron PLUS 3 proton का द्रबमान 4 neutron plus 3 proton संगलित होकर प्लस 3 proton का द्रबमान तो अब समझना अब लोग हम लिखेंगे 4 into 4 into neutron का द्रबमान हमारे पास क्या है एक दिसमलो 0 0 8 6 7 प्लस तीन प्रोटान का द्रबमान तो 3 into तीन प्रोटान का द्रबमान एक दिसमलो 00728 तो गुणा कर लेंगे हम लोग तो 7 चोक 28 बचा 2 7 चेंग 42 और 24 बचा 4 8 चोक 32 और 4 36 4 एकम 4 प्लस 3 8 तरिका 24 बचा 2 3 दोनी 6 दो अड 7 या 21 0 दसमलो 3 इन दोनों को जोड लेंगे तो 7 समलो 0 का 0 3 2 5 6 और 1 7 उल्टा जोड रहा है इदर देखो 4 8 4 12 8 4 12 बचा 1 और 1 13 8 4 12 और 8 4 12 और 1 13 बचा 1 1 और 6 और 7 और 1 8 2 और 3 5 0 दसमलो यहने 7 दसमलो 0 5 8 3 2 atomic mass of unit तो महरे पस दिया गया था ठीक है अब द्रब्मान छती गयाद कर लेंगे तो द्रब्मान द्रब्मान छती द्रब्मान छती बढ़ाबर हम लोग फार्मूला क्या लगाएंगे जानते हो हमारे पस क्या कर देगा, चार न्यूट्रान तीन प्रूटान तो महरे लिखेंगे हम लोग लगाएंगे माइनस हम लीथियम का द्रबमान लगाएंगे लीथियम का द्रबमान हम लोग लीथियम का द्रबमान ही ग्याद करेंगी और द्रबमान छती हमारे पास दिया गया क्या द्रबमान छती हमारे पास नहीं दिया गया है नहीं दिया गया है अब समझना तो हमारे पास इस पूरे का मान हमारे पास दिया गया है साथ दिसमलो जीरो यह पूरा है अट तीन दो माइनस लीथियम का दिर्पमान हमारे पास है क्या लीथियम का दिर्पमान हमारे पास है साथ दिसमलो हाँ यह है साथ दिसमलो 0, 1, 4, 3, 6 एक बार रिचेक कर लेते हैं इसका गुड़ा बड़ा सही है तो 7 चोग 28 बचा 2 4 चार्चिंग 24 देखो 7 चोग 28 बचा 2 4 चार्चिंग 24 24 और 2 26 बचा 2 8 चोग 32 मिश्टिक है इसका दोखो यह मिश्टिक है दोस्तो फिर से एक बार 7 चोग 28 बचा 2 4 चिंग 24 25 चार्चिंग 24 बचा 2 8 चोग 32 चार्चिंग 24 और यह 0 और यह 0 और यह 4 प्लस 3 से गुड़ा करेंगे तो 3 अठे 24 बचा 2 3 दोनी 6 दो 8 सातिया 21 और 0 दसमलो 3 अब जोड़ेंगे तो यह हो गया 8 चार 12 बचा 1 8 और एक 9 9 और 6 पंदा बचा 1 1 और एक 2 2 और 4 चार चार अब 2 और 3 पांच 0 दसमलो तो यह आगया 56 ठीक तो यह हमारे पास है 56 बचार्चिंग 24 अब यह जब घटा लेंगे तो यहां से 12 से 6 और यहां पर 4 से 1 यहां पर 6 से 2 5 से 4 और 0 दसमलो जीरो तो हम लोग कहेंगे 0 दसमलो 4 2 1 6 यह तो हम लोग द्रबमान 6 ग्याद कर लिए हम लोगों ने अब हम लोग ग्याद करेंगे इसकी तुल उर्जा म.E.B. में तुल उर्जा तुल उर्जा हम लोग ग्याद करेंगे तो जीरो चार दो एक छे इंटू नौ सो एकत्ति हमारे पास यह दिया गया तरह पहुंचते हैं तो यहां पर जब इसका मल्टिप्लाइ कर लेंगे अंसर दिया गया क्यास में अंसर दिया गया हाद 1925 तो हम लों कहेंगे का अब देखो हम लोग जो है paintings कौन सेगे क करेंगे में और न इstrings कई उसके लोग और इसके बाद परिपत्र में चित्र की शायता से पिन संधी डायोड की कार्ट प्रतिरोद सबसे पहली बाद तो हम लोग इस को नहीं कर रहे हैं तो हम आप लोग जो जो जॉइन है उसको प्रवाइट कर देंगे अथवा देखो अथवा तो हमारे पास है तो हम लोग करेंगे और अथवा तो उत्तर नो और नो का हम लोग करने जा रहे हैं अथवा नो के अथवा में हमारे पास चित्र है चित्र इस प्रकार से है यहाँ पर बारा बोल्ट है यहाँ पर आंतरिक प्रतिरोध है और यहाँ पर प्रतिरोध है पांच ओम यहाँ पर प्रतिरोध है छै ओम उसके बाद यहाँ पर धारिता है दो माइक्रो फैरेड यहाँ पर धारिता है तीन माइक्रो फैरेड अब इनका कहिना है कि जित्र में इस थे वस्तर में दोनों संदरति के संजित आवेश ग्याद कीजिए अबेश का मतलब है क्यूँ जो है आप लोग ग्याद करोगे और पलिटों के बिच विवांतर की करना किजिए लिवज आप लोग ग्याद करोगे। सबसे पहली बात तो यह है देखो सबसे पहले लोग आई गयात करते हैं तो आई वराबर फार्मूला क्या होता है इबटे आर प्लस आर यह टोटल आर तो हम लोग यहां पर क्या करेंगे कि इबटे इक मतलब हमारे बारा बोल्ट है और टोटल आर यहां से देखो बैटरी के अब यह धंटर मिला और यहां से धारा परवाइद करेंगा जो दरे इस पर वई दरा इस पर बात करेंगे और जो हमारे पास है एक एमपियर की धारा महारे पास देखो यह दोनों जो इसमें धारा या आवेश प्रवाइद धारा प्रवाइद होगी वह धारा इसमें प्रवाइद होगी यह दोनों हमारे पास है स्रेडी किरम में तो हम लोग कहेंगे एक बटे सी बराबर एक बटे दो प्लस एक बटे तीन अर्थात हम लोग कहेंगे q बढ़र civ । हम लोग गयात कर लेंगे q बढ़र civ ।曦 एक चीज़ यहां पर दॉन रखना क्या लोग व तो यह बैद इन ही वाआबर आगर अगर आपध करना चाहते हैं तो पहले 2 गयात कर लेटे ठिक-W. हम लोग जो नेट विवावन कि आतर नहीं क्या कर रहे हैं तो धेनक ना वी वराबर हमारे पास ए कमान क्या है 12 क्या है'm I मैंने कमान एक इंटू आर कमान क्या हमारे पास एक अर्थाद 12 से 1 घटाओगे तो 11 बोल्ट अब हम लोग लगा देंगे कौन सा फर्मूला अब हम लोग फर्मूला लगा देंगे Q वराबर CV Q वराबर CV अर्थाद C कमान हमारे पास क्या है C कमान हमारे पास है 6 बटे 5 अर्थाद 11 तो 11 चीका 56 बटे 5 Nicro Coolamb अगर हम लोग इसको micro convert करना चाहएचे 10 की घात माईनस 10 में convert करेंगे 10 की घात माईनस 10 में हम लोग convert करेंगे क्या पूशा गया हम से संचित आवेश संचित आवेश तो अगर हम लोग इसमे भाग लगाते हैं बाग लगाते सबसे पहले पॉइंट में अंसर हैं तो क्यू बराबर पांच एकम पांच बचा एक पांच तीया पंदा बचा एक तो पांच दूनी 10 तो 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 यह हमारे पास क्यू गयाद कर लें हम लोगोंने फार्मूला के लगा देंगे यहां पर वी गयाद करेंगे तो क क्यू बटे सी तो पहले वी वन गयाद कर रहे हम लोगा तो वी वन बराबर क्यू बटे सी क्यू बटे सी क्यू हमारे पास तेरा दिसंबलो दो है बटे हम लोग सी सी हमारे पास दो माइक्रो फार्ट के लिए तो दो चिंग बारा तो दो चिंग बारा बचा एक दो चिंग तो इस प्रकार से आज हम लोगों ने जो है सिट पांच को भी हम लोगों ने बीडवलू को भी कम्पिलेटली कटम कर लिया है अब हम लोग सेट छे बीयक्स में मिलेंगे ठीक है तो आज के सेट में दोस्तों इतना ही जहीं जह भरत आप लोग सवस्तरी है मस्तरी है कोई भी डाउट हो जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए हम उसको प्रोवाइट करते हैं एक दो दिन डिले कर लेते हैं क्योंकि हो तो पीडियो कर मैं तीट neighbors बेंत अपने विच्छतसरी हम्तवर यूठ आपके साथ के हम आ ऊपने मौटी वेट करते हैं तो हम मौकीट होकर तुरंथ आपके कमेंट सेक्शन को पाड़कर तुरंत आपके कमेंट का जवाब देने के कोशिश करेंगे विद वीडियो के साथ ठिक तो आज की वीडियो तो इतने रही जैहिन जैवरत तो टेकर स्क्रीन शॉट